नमस्कार साथियों, NCERT Geography Class 6 के chapter 2 के लेक्चर थर्ड में आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग लेक्चर थर्ड यानी कि इस हम लोग कोशिश करेंगे कि एनसीईआरटी जो class 6 का chapter 2 है उसको कम्प्लीटली कवर कर ले इस वीडियो के थ्रू। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके पहले हम लोग दो लेक्चर किए हुए हैं जिसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस किए हुए हैं। तो अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो पहले उसको देख लीजिए, फिर इसको देखिएगा, तब जाके इसमें कुछ चीज़ें समझ में आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारे सामने यहाँ पे देखिए इस चीज़ को हम लोग ये जो टॉपिक है heat zones of earth, heat zones of the earth जो है इसको हम लोग डिस्कस कर चुके थे, ठीक है। इसको हम लोग ऑलरेडी डिस्कस किए हुए थे पिछले जो सेशन में। तो यहाँ पे हम लोग इसके आगे डिस्कस करेंगे। तो उम्मीद करते हैं कि अगर आप वो देखे होंगे वीडियो तो आपको हीट जोन समझ में आ गया होगा। इसको कम्प्लीटली अच्छे से जो यहाँ पे मैप है इसमें आपको समझाया गया था। ये जो मैप है तो इसको कलर कर करके हमने समझाया था, तो नहीं देखे होंगे तो जरूर से जाकर देखिएगा। चलिए अब यहाँ से हम लोग कवर करने वाले हैं व्हाट आर लॉन्गिट्यूड्स, यानी कि लॉन्गिट्यूड्स के बारे में डिस्कस करेंगे कि जो लॉन्गिट्यूड्स होते हैं वो क्या होते हैं, किसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं, तो लॉन्गिट्यूड्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पे दिया गया है कि to fix the position of a place. मान लीजिए कि कोई भी एक पोजीशन है तो उसके प्लेस को यानी कि उसको फिक्स करने के लिए, कोई भी मतलब पोजीशन को फिक्स करने के लिए it is necessary to know something more than the latitudes of that place. तो उसको मतलब इस ये ज़रूरी होता है, ये आवश्यक होता है जानने के लिए समथिंग मोर देन, यानी कि latitudes के अलावा भी उस जगह के बारे में कुछ और चीज़ें मालूम होना चाहिए, तब हम उसको फिक्स पोजीशन बता सकते हैं। यू कैन सी, हम लोग देख सकते हैं एग्जाम्पल डेट, <clears throat> जैसे कि यहाँ पे दिया गया कि Tonga island in the Pacific Ocean and Mauritius island in the Indian Ocean are situated on the same latitude that is 20 degree S. तो यहाँ पे दो एग्जाम्पल दिया गया, कौन कौन सा एग्जाम्पल दिया गया, तो एक दिया गया है टोंगा आइलैंड। कौन सा आइलैंड, टोंगा आइलैंड के बारे में यहाँ पे बताया गया, ठीक है। टोंगा आइलैंड जो कि पैसिफिक ओशियन में स्थित है, और दूसरा है मॉरिशस आइलैंड, ठीक है, जो कि कहाँ पे है, इंडियन ओशियन में स्थित है। लेकिन दोनों के दोनों सेम लेटीट्यूड्स पे है, ठीक है, दोनों के दोनों सेम लेटीट्यूड्स में। चलिए इसको हम आपको समझाते हैं सेम लेटीट्यूड्स का मतलब क्या हुआ। मान लीजिए कि एक लेटा हुआ लाइन इस तरह से आपने खींच दिया, ठीक है, लेटा हुआ लाइन खींच दिया। मान लीजिए कि ये लाइन 10 किलोमीटर का है, कितने किलोमीटर का है, 10 किलोमीटर का, ठीक है, ये आपको समझाने के लिए बोल रहा है। तो अगर यहाँ पे आप हैं और यहाँ पे हम हैं तो क्या एक ही जगह है, हम लोग एक ही जगह नहीं, बिल्कुल दूर है, क्योंकि हम मान लीजिए कि यहाँ पे हमारे बीच में कितनी दूरियाँ है, तो 10 किलोमीटर है, ठीक है। अगर कोई बंदा यहाँ पे है और कोई यहाँ पे है तो दोनों के बीच की दूरियाँ कितनी होगी, 10 किलोमीटर हुई, लेकिन दोनों क्या है, सेम लेटीट्यूड पे है। तो लेटीट्यूड से हम लोग उसको पता नहीं लगा सकते हैं। और इसी तरह का जो लेटीट्यूड है पूरे पृथ्वी पे चारों तरफ है, तो क्या पता चल सकता है कि एक ही लेटीट्यूड पे दो जो चीज़ें हैं वो सेम जगह पे है, नहीं हो सकता है। तो उसके लिए हमें ज़रूरत हुआ लॉन्गिट्यूड्स का, ठीक है, उसके लिए हमें ज़रूरत हुआ लॉन्गिट्यूड्स का, जो कि हमको आपको समझाने वाले हैं। तो एक बेहद तरीके, बेहद आसान तरीके से समझाएंगे, जो आप एक बार समझ जाइएगा तो फिर कभी नहीं भूलिएगा, और आगे चल के आपको कोई भी कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन करेंगे तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। तो दिया गया now in order to locate them precisely we must find out how far east और west these places are from a given line of reference running from the north pole to the south pole. तो देखिए जब उस चीज़ को हमें पता लगाना होगा, ठीक है, उस चीज़ को हमें पता लगाना होगा।
या लोकेट करना होगा प्रिसाइजली, यानी कि सही तरीके से अगर उसको लोकेट करना होगा तो हमें पता लगाना, लगाना होगा कि हाउ फार ईस्ट और west these places are from a given line of references. तो मान लीजिए एक गिवन लाइन ऑफ रेफरेंस होंगे, उससे दोनों कितना मतलब ईस्ट और वेस्ट में कितना दूर है, ठीक है, ईस्ट और वेस्ट में कितना दूर है। Running from a north to the south pole, तो एक लाइन ऑफ रेफरेंस देंगे जो कहाँ से रन करेगा, नॉर्थ पोल से साउथ पोल तक। तो यहाँ पे आप पिक्चर में देखिए, अब सीधे इस पिक्चर को देखिए कि ये देखिए ये हमारा पोल हो गया, ठीक है, नॉर्थ पोल हो गया, नीचे साउथ पोल है। तो इसमें से इस तरह से जो लाइन खींचा गया है, ये जो लाइन खींचा गया है, ठीक है, ये जो लाइन खींचा गया है ये कहाँ से रन कर रहा है, तो नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ रन कर रहा है। तो अब मान लीजिए कि ये, ये चीज़ थोड़ा सा आपको हेल्प करेगा, ठीक है। तो this line of references are called meridians और ऑफ लेटीट्यूड लॉन्गिट्यूड, ठीक है। तो इसको हम लोग जानते हैं किस नाम से, तो मेरिडियंस ऑफ लॉन्गिट्यूड, ठीक है, लॉन्गिट्यूड के मेरिडियन के नाम से हम लोग इसको जानते हैं, ठीक है। यही लाइन क्या होता है, मेरिडियंस ऑफ लॉन्गिट्यूड होता है। तो जैसे अब इसको हम समझ लेंगे, थोड़ा सा सब्र करिए, ठीक है, अभी आपको स-, उतना समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन अभी हम आपको इसको क्लियर करेंगे। And the distance between them are measured in degree of longitudes, और जो इसके बीच का डिस्टेंस होता है, जैसे यहाँ पे दिया गया पिक्चर में, यहाँ पे आप देख लीजिए कि यहाँ पे जो भी डिस्टेंस है इसके बीच में, ठीक है, तो इसके बीच में जो डिस्टेंस है उसको हम लोग डिग्री ऑफ लॉन्गिट्यूड्स बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख रहे होंगे डिस्टेंस, जैसे कि मान लीजिए कि ये, ये जो डिस्टेंस है दो यहाँ पे लॉन्गिट्यूड्स के बीच में ये जो डिस्टेंस यहाँ पे देख रहा होगा, जिसको हम पिंक कलर से कर रहे हैं, तो ये क्या है, इसके बीच में डिस्टेंस है जिसको हम क्या दिया गया, मेजर किया जाता है, और उसको किस चीज़ में मेजर किया जाता है, तो डिग्री ऑफ लॉन्गिट्यूड्स के में, ठीक है। किसमें मेजर करते हैं, तो डिग्री ऑफ लॉन्गिट्यूड्स में। चलिए इसको यहाँ पे मार्क कर देते हैं, डिग्री ऑफ लॉन्गिट्यूड में उसको मेजर करते हैं। दिया गया कि each degree is further divided into minutes, और सारे डिग्री को उससे छोटे पार्ट्स में भी मिनट्स में भी डिवाइड किया जाता है, और मिनट्स को किसमें डिवाइड किया जाता है, इनटू सेकेंड्स, ठीक है। तो जैसे कि समय हमारा होता है, ठीक है, घंटा, घंटा होता है, घंटा को मिनट में और मिनट को सेकेंड में करते हैं, मतलब उसका छोटा पार्ट्स है। तो उसी तरह से डिग्री का छोटा पार्ट्स मिनट है और मिनट से छोटा पार्ट उसका सेकेंड है। दे आर सेमी सर्कल, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, सेमी सर्कल होते हैं। ये कैसे होते हैं, सेमी सर्कल होते हैं ये लोग, ये सेमी सर्कल्स होते हैं longitudes, and the distance between them decrease steady towards steadily polewards until it's become zero at the pole, ठीक है। तो ये क्या होता है कि इसका जो डिस्टेंस है वो घटते जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे, जैसे हम आप रंगोली वगैरह बनाते होंगे तो कुछ इस तरह से डिजाइनिंग करते हैं, करते हैं ना। तो मान लीजिए कि अगर इस यहाँ से अगर इस तरह से लाइन खींच रहे हैं तो इसके बीच में धीरे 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 क्या हो रहा है कि डिस्टेंस कम होते जा रहा है और यहाँ पे जो एंगल बना रहा है यहाँ पे जीरो हो जा रहा है। तो इसके बीच में क्या है, इस तरह से डिस्टेंस यहाँ पे ज़्यादा था ज़्यादा था, वो कम होते गया, ठीक है। इधर से कम होते होना शुरू हुआ, कम होते होते क्या हुआ कि यहाँ पे एकदम जीरो हो गया। तो यही चीज़ इसमें बताया गया, ठीक है। यही चीज़ यहाँ पे हम बताया गया कि क्या होता है कि धीरे धीरे डिक्रीज होता है और पोल पे जाके पोलवार्ड के तरफ, यानी कि पोल के तरफ जाके क्या होता है, जीरो हो जाता है, ठीक है, घट जाता है। तो वही चीज़ देखा गया, the distance between them decrease steadily poleward until it become zero at the pole. तो जब तक ये पोल पे जीरो नहीं हो जाता तब तक इसका डिस्टेंस घटते जाता है।
जहाँ पे सारे मेरिडियंस होते हैं, जितने भी लॉन्गिट्यूड्स होते हैं उसको मेरिडियन भी बोला जाता है, तो वो सारे मीट होते हैं यानी कि मिलते हैं। Unlike parallel of latitudes all meridians are of equal length. तो जिस तरह से पैरेलल ऑफ latitudes है, latitudes के जो भी पैरेलल्स है, कौन latitudes, तो इसके पहले लैटिट्यूड हमने बताया था, आपको समझ में आ गया होगा। जो इस तरह से लाइन है, मान लीजिए कि हमारा अर्थ है, तो इस पे जो इस तरह से जो लाइन खींचा हुआ है, लेटा हुआ लाइन, उसको हम लोग latitudes बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लेटीट्यूड बोलते हैं। तो इसके जिस तरह से लेटीट्यूड पैरेलल होते हैं, सारे मेरिडियंस ऑफ इक्वल लेंथ होते हैं। तो जिस तरह से सारे का लेंथ इक्वल होता है, उसी तरह से लॉन्गिट्यूड्स जो होते हैं यानी कि मेरिडियंस, उनका भी लेंथ क्या होता है? इक्वल होता है। उनका भी लेंथ क्या होता है? तो इक्वल होता है। This is called the number of meridian. This was difficult to number the meridian. तो जो मेरिडियन है उसको नंबर करना बहुत मुश्किल है, ठीक है, डिफिकल्ट है। It was difficult to number the meridian. तो मेरिडियन को डिफिकल्ट है नंबर देना। Hence all country decided that the count should begin from the meridian which passes through Greenwich. तो इसलिए सारे देश ने क्या किया कि मतलब देखिए, मान लीजिए कि अब ये उसको काउंट करना मुश्किल था ना, मान लीजिए पूरे सर्कल पर लाइन खींचा गया है तो कहाँ से उसको स्टार्ट करेंगे, तो इसलिए सारे देश ने मिलकर क्या किया, डिसाइड किया। क्या डिसाइड किया आइए जानते हैं। तो उसने डिसाइड किया count should begin from meridian, ठीक है, उस मेरिडियन से काउंट शुरू करेंगे विच पासेस थ्रू ग्रीनविच, जो कि ग्रीनविच से पास करता है। तो ग्रीनविच से जहाँ से वो पास करता है वहाँ से हम लोग काउंट शुरू करेंगे। Where British Royal Observatory is located, जहाँ पे क्या लोकेटेड है, तो जो ब्रिटिश का रॉयल ऑब्जर्वेटरी स्थित है वहाँ से हम लोग शुरू करेंगे काउंट करना, ठीक है। This meridian is called prime meridian. तो इसको हम लोग किस नाम से जानते, जानते हैं, प्राइम मेरिडियन के नाम से जानते हैं, ठीक है। और इस मेरिडियन को हम लोग किस मेरिडियन के नाम से जानते हैं, तो प्राइम मेरिडियन के नाम से जानते हैं। और इसका जो वैल्यू होता है ये क्या होता है, जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड। कितना होता है, zero degree longitude. And from it we count 180 eastward as well 180 westward. तो यहाँ से हम लोग क्या करते हैं, ईस्ट की तरफ 180 डिग्री काउंट करते हैं और वेस्ट की तरफ भी 180 डिग्री काउंट करते हैं। तो ये ठीक है, the prime meridian and 180 meridians divide earth into two equal half. तो ये जो मतलब प्राइम मेरिडियन हो गया और 180 जो मेरिडियंस हो गया, ये सब मिलके जो हमारे अर्थ है उसको कितने इक्वल पार्ट में डिवाइड करते हैं, तो टू इक्वल हाफ, यानी कि दो इक्वल हाफ में डिवाइड करते हैं। The eastern hemisphere and the western hemisphere. तो वो किस हेमिस्फीयर में, एक तो ईस्टर्न हेमिस्फीयर हो जाता है, एक वेस्टर्न। तो ये भी आपको याद रखना है कि जो मतलब लॉन्गिट्यूड्स है मेरिडियंस वो दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है अर्थ को, किस किस में, तो ईस्टर्न हेमिस्फीयर और western hemisphere. Therefore the longitudes of place is followed by letter E for the east and V W for the west. इसलिए हम लोग लेटर का द ईस्ट और डब्ल्यू फॉर द वेस्ट. तो ये आपको सब पता ही होना चाहिए कि ई किसके लिए यूज करते हैं, ईस्ट के लिए, ठीक है, ईस्ट के लिए, और डब्ल्यू किसके लिए करते हैं, वेस्ट के लिए।
It is however interesting to note that 180 east and 180 west meridian are on the same line. तो ये आपको जान के मतलब पत, मतलब इंटरेस्टिंग चीज़ है कि जो 180 है, ठीक है, कौन 180, ठीक है, 180 ईस्ट, ठीक है, 180 ईस्ट एंड 180 वेस्ट, ये दोनों क्या है, एक ही लाइन है, दोनों एक ही लाइन है, ठीक है, दोनों क्या है, एक ही लाइन है। Now look at the grid of the parallels of latitudes and meridians of longitudes on the globe, ठीक है। तो आप यहाँ पे ये जो ग्लोब का फिगर दिखाया गया है, ठीक है, यहाँ पे जो ग्लोब का फिगर दिखाया गया है इस पे आप देख सकते हैं, इस पे देख सकते हैं उस ग्रिड को जो कि latitudes और लॉन्गिट्यूड्स के थ्रू बना हुआ है। तो ये क्या है, ग्रिड हो गया, जो इस, इसमें ये बना हुआ है, ये क्या है, ग्रिड का फॉर्मेशन कर रहा है, ये क्या है, ग्रिड का फॉर्मेशन कर रहा है। Now look at the grid of parallels of the latitude and meridians of the longitudes on the globe. तो ग्लोब 2.6 में आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये ग्रिड दिखाया गया, यहाँ पे यहाँ पे ग्रिड का फॉर्मेशन दिखाया गया है। You can locate any point on the globe very easily. इसके वजह से आप क्या कर सकते हैं कि किसी भी पॉइंट को आसानी से डिनोट कर सकते हैं, ठीक है। If you know its latitudes and longitude, जब आपको लॉन्गिट्यूड और latitudes पता होगा। जैसे कि आज के डेट में हर लोग कहीं ना कहीं जाने के लिए उस मैप पे सर्च करता है, गूगल मैप का इस्तेमाल करता है। तो गूगल मैप में क्या होता है, जो वहाँ पे एग्जैक्ट लेटीट्यूड और लॉन्गिट्यूड है वो बता देता है, अब और आप वहाँ पे आसानी से पहुँच सकते हैं। तो उसमें क्या होता है, लेटीट्यूड और लॉन्गिट्यूड का इस्तेमाल किया जाता है। अब यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पर दिया गया है कि धुबरी, ठीक है, कौन जगह है, धुबरी इन असम। असम में जो, जो धुबरी है situated at 26 degree north, जो कहाँ पे 26 degree north latitude and 90 degree east longitude. तो कहाँ पे है ये स्थित है, 26 डिग्री नॉर्थ लेटीट्यूड पे है और 90 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड्स पे है। Find out the point where this lines cut each other. तो हमें पता करना है कि कहाँ पे ये दोनों लाइन एक दूसरे को काटती है, ठीक है। That point will be the location of Dhubri. तो जहाँ पे वो दोनों काटती है, यानी कि जो नॉर्थ वाला हो गया, ठीक है, जो नॉर्थ वाला जो डिग्री है और ईस्ट वाला लेटीट्यूड और लॉन्गिट्यूड जो दिया गया है वैल्यू, अगर दोनों जहाँ पे एक दूसरे को काटती है वही पॉइंट हमारा क्या हो गया, धुबरी हो गया। तो इस तरह से हम लोग लोकेशन का पता कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आप पढ़े होंगे अगर कोऑर्डिनेट या फिर पढ़ेंगे आगे तो उसमें ये सेम चीज़ पढ़ना होता है, ठीक है, कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। तो यहाँ पे दिया गया है to understand this clearly draw equidistant vertical and horizontal line. तो इसको समझने के लिए इस तरह से लाइन ड्रॉ करिए, ठीक है, इस तरह से क्या करिए, लाइन ड्रॉ करिए, ठीक है, जो यहाँ पे दिया गया है ये, ठीक है, जो या फिर जो इस तरह से नोटबुक आता है वो भी आप ले सकते हैं। इसमें क्या करना है कि जो ये, ये वाला लाइन है, ठीक है, रेड वाला हम डिनोट कर रहे हैं, इसको ए बी सी नाम दे देना, ठीक है, ए बी सी डी यानी कि कोई अभी अल्फाबेट अल्फाबेटिकल नेम दे देना है, ठीक है। उसके बाद से क्या करना है, <clears throat> जो ये लेटीट्यूड हो गया, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ये लेटीट्यूड हो गया, तो ये लेटीट्यूड हो गया। अब ऊपर से जो नीचे की तरफ आया, ठीक है, जो ऊपर से नीचे की तरफ आया है इसको हम लोग नाम देंगे न्यूमेरिक में, ठीक है, यानी कि वन टू थ्री फोर में नाम देंगे। जैसे कि यहाँ पे हम इसको ड्रॉ कर रहे हैं ताकि आप समझ पाएंगे, तो ये न्यूमेरिक वैल्यू में इसका नाम देंगे। जैसे कि यहाँ पे हम लोग ए बी सी डी दिए थे, यहाँ पे ए बी सी डी और ई दिए थे, अब इसको वन टू थ्री फोर दिए हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, लॉन्गिट्यूड्स हो गया। ये जो हमारा हुआ ये लॉन्गिट्यूड्स हो गया, क्या हो गया, लॉन्गी हो गया। अब हमको कोई भी जगह पता करना होगा, जैसे मान लीजिए कि ए पॉइंट पे तो कोई पॉइंट नहीं दिया गया, लेकिन बी पे अगर हम देखें तो यहाँ पे एक ए दिया गया है और एक ई दिया गया है, तो एग्जैक्ट हमें पता लगाना होगा कि ए कहाँ पे स्थित है। तो हम लोग इसका कौन सा पॉइंट लेंगे, बी वन ले लेंगे, ठीक है, कि ए कहाँ पे स्थित है तो बी हो जाएगा हमारा लॉन्गिट्यूड और ए वन, ये वन हो जाएगा क्या, लॉन्गिट्यूड। तो इस तरह से हम आसानी से इस जगह पे पहुँच सकते हैं, ठीक है, इस जगह पे पहुँच सकते हैं। इसी तरह अगर सी का लेना हो तो सिर्फ सी का पता लगाना हो तो पूरा लाइन पे हमें ढूंढना होगा ना। मान लीजिए कोई सी है, अगर वो बच्चा है और वो खो गया, उसको खोजना है तो यहाँ इतना दूर आपको खोजना पड़ेगा, और आपको एग्जैक्ट अगर पोजीशन पता होगा कि तीसरे वाले, मतलब तीसरे वाले लॉन्गिट्यूड पे और सी वाले लेटीट्यूड पे, तो तुरंत से जहाँ पे लाइन मैच करेगा वो क्या हो गया, पॉइंट सी हो गया। तो ये चीज़ कोऑर्डिनेट में जब आप पढ़ेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। तो यही चीज़ इसमें बताया गया, ठीक है, कि जिस तरह से हमने आपको बताया हिंदी में सेम चीज़ यहाँ पे वही चीज़ लिख के बताया गया। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब यहाँ पे एक दिया गया पिक्चर दिया गया, ठीक है, तो ये बुक में पिक्चर दिया गया, आप इसको देख लीजिएगा, ठीक है। इसमें हम इसको घुमा नहीं सकते हैं। दिया गया है time zones of the world, तो वर्ल्ड का जो टाइम जोन्स है उसके बारे में यहाँ पे दिया गया है पिक्चर में, इसको थोड़ा सा धीरे धीरे देख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आगे हम लोग बढ़ते हैं लॉन्गिट्यूड्स एंड टाइम के बारे में डिस्कस करते हैं। इसमें आज इसको ख़त्म कर देंगे। उसके बाद से यहाँ पे why do we have standard time, हमारे पास स्टैंडर्ड टाइम क्यों है, इस टॉपिक को कवर करेंगे। उसके बाद हमारा ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग लॉन्गिट्यूड्स एंड टाइम, तो जो लॉन्गिट्यूड्स है और टाइम है इसके बीच में क्या रिलेशन है, ठीक है, इस चीज़ को हम लोग चलिए समझते हैं। इसको हम लोग डिस्कस करेंगे लॉन्गिट्यूड्स एंड टाइम, ठीक है। लॉन्गिट्यूड्स एंड टाइम हमारा टॉपिक हो गया। तो दिया गया the best means of measuring time by the movement of earth, the moon and planet. तो जो बेस्ट मीनिंग होता है कि मेजर करने के लिए समय का, वो किसके द्वारा किया जाता है, तो जो अर्थ का मूवमेंट है, ठीक है, जो अर्थ मूव करता है उसके थ्रू, दो जो द मून होता है यानी कि जो चाँद होता है उसके और प्लेनेट्स के वजह से। The sun regularly rise and set every day, तो जो सूरज होता है डेली क्या होता है, नियमित रूप से उगता है फिर डूबता है। And naturally it is the best time keeper throughout the world. तो ये क्या है, अगर नेचुरली देखा जाए तो ये बेस्ट टाइम कीपर है पूरे विश्व का, ठीक है, ये पूरे विश्व का बेस्ट टाइम कीपर है, ठीक है। Local time can be reckoned by the shadow cast by the sun. तो जो लोकल टाइम है उसको रिकॉर्ड किया जा सकता है किसके थ्रू, तो जो शेडो कास्ट होता है उसके थ्रू। पहले टाइम किस तरह से मेजर होता था, तो शेडो मतलब जिस तरह से शेडो बनता था किसी का, उस तरह से लोग टाइम समझ जाते थे कि इतना शेडो, ज़्यादा शेडो बना है तो सुबह या शाम होगा, और अगर कम बना हुआ है तो वो दोपहर होगा। Which is the shortest at noon and longest at sunrise and sunset. तो वही चीज़ बताया जाए, शॉर्टेस्ट यानी कि छोटा होगा तो दोपहर होगा और लंबा होगा तो सनराइज, या तो सनराइज होगा या फिर सनसेट होगा।
When the prime meridian of Greenwich has the sun at the highest point in the sky, all the places along this meridian will have midday or noon. तो जब जो प्राइम मेरिडियन है, ठीक है, जो प्राइम मेरिडियन अभी अभी हम लोग डिस्कस किए कहाँ पे, ग्रीनविच का है the sun at highest point, तो अगर उसके पास हाईएस्ट पॉइंट पे सन होगा स्काई में, तो all places along this meridian, तो उससे जुड़े हुए जो भी मेरिडियन होंगे, ठीक है, उसके पास मिड डे होगा, ठीक है, या तो मिड डे होगा या फिर यानी कि मिड डे जिसको हम लोग नून बोलते हैं, यानी कि दोपहर बोलते हैं, ठीक है, नून मतलब क्या होता है, दोपहर होता है। As the earth rotated from west to east, जैसे जैसे कि हम लोग जानते हैं जो हमारा अर्थ होता है, यहाँ पे ये चीज़ याद रखना है कि जो अर्थ होता है, ठीक है, जो हमारा पृथ्वी होता है, उसका रोटेशन, उसका रोटेशन कैसे होता है, ठीक है, उसका रोटेशन आपको पता होना चाहिए कि ये कैसे रोटेट करता है। तो क्वेश्चन में पूछ लेगा ईस्ट टू वेस्ट होता है या वेस्ट टू ईस्ट होता है, ठीक है, ईस्ट टू वेस्ट होता है या वेस्ट टू ईस्ट होता है, तो आपको याद रखना है कि ये वेस्ट टू ईस्ट होता है, ठीक है। तो जब हमारा अर्थ का रोटेशन कैसे होता है, वेस्ट टू ईस्ट होता है। Those places earth east of Greenwich will be ahead of Greenwich time and those to west will be behind it, ठीक है। मान लीजिए कि यहाँ पे एक चीज़ बता दे रहे हैं, जैसे इस तरह से आप बना लीजिए, ठीक है, तो ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, ठीक है, ये वेस्ट हो जाता है और ये ईस्ट हो जाता है। तो मान लीजिए कि अगर ये हमारा सेंटर हो गया, ये हमारा क्या हो गया, सेंटर हो गया, तो यही चीज़ यहाँ पे बताया गया कि क्या कह रहा है कि those places east of Greenwich, east तो ये ग्रीनविच हो गया, मान लीजिए जो सेंटर हो गया, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ये ग्रीनविच मान लीजिए, ये क्या मान लेंगे, ग्रीनविच, ठीक है, ये ग्रीनविच मान लेंगे, तो ये ग्रीनविच हो गया। अगर इससे हम इधर बढ़ेंगे, इधर के तरफ अगर बढ़ते हैं, ईस्ट के तरफ बढ़ते हैं, यानी कि जो भी लोग <clears throat> मेरिडियन है ईस्ट के तरफ उससे, तो वो क्या हो जाएंगे, ahead of Greenwich time and. देखिए तो जो ग्रीनविच टाइम है उससे अहेड होगा, यानी उससे आगे होगा, यानी कि इधर जो है समय प्लस होगा, समय इधर क्या होगा, प्लस होगा, और वही हम लोग वेस्ट की तरफ बढ़ेंगे तो इधर क्या होगा, समय माइनस होगा, ठीक है, समय माइनस होगा। बस इतना चीज़ आपको ध्यान में रखना है। जैसे कि आप यहाँ पे दिया गया फिगर 2.8 में, and those of the west will be behind it, figure 2.8, the rate of difference can be calculated as follow. तो जो उसके बीच का डिफरेंस है उसको हम लोग कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, तो यहाँ पे दिया गया है the rate of difference can be calculated as follow, the earth rotates 360 in about 24 hour. तो लगभग मान लीजिए कि हमारा जो 360 डिग्री घूमता है, जो पृथ्वी कितना घूमता है, 360 डिग्री। ओके, जाइए इसको दूसरे कलर से करते हैं, थोड़ा सा डार्क कलर अच्छा रहेगा। तो मान लीजिए कि जो हमारा 360 डिग्री कवर करता है कि जो पृथ्वी है, जो मान लीजिए कि पृथ्वी अपने अक्ष पे एक बार इस तरह से घूमा, ठीक है, एक बार जो घूमा तो वो कितना बार में घूमा, 24 घंटा में, लगभग 24 घंटा होता है, 24 घंटा होता है, ठीक है, कितना लगभग 24 घंटा में घूमता है। वही कह रहा है विच मीन्स, तो अगर हम इसको देखेंगे तो 15 डिग्री एन आवर, तो अगर एक घंटा में देखना होगा, ठीक है, 24 घंटा है, तो अगर एक घंटा में देखेंगे तो 360 को डिवाइड करना होगा कितने से, 24 से, ठीक है, 360 को डिवाइड करेंगे अगर 24 से तो जो हमारा वैल्यू आएगा वो कितना हो जाएगा, एक घंटा में आ जाएगा, ठीक है। तो इसको हम लोग अगर डिवाइड करेंगे तो हमारा यहाँ पे आएगा फिफ्टीन आ जाएगा। कितना आ जाएगा, फिफ्टीन डिग्री आ जाएगा एक घंटा में, यानी कि एक घंटा में फिफ्टीन डिग्री वो मूव करेगा। कितना होगा, एक घंटा में फिफ्टीन डिग्री, पंद्रह डिग्री होगा एक घंटा में। और ये देखिए आवर में दिया गया, इसको मिनट में चेंज करें, ठीक है, तो सिक्सटीन मिनट इसको हम लिख सकते हैं, सिक्सटी मिनट। अब जब हम लोग इसको अगर वन मिनट फाइंड आउट करना होगा तो fifteen upon sixty is equal to one minute, ठीक है। तो वन मिनट में कितना डिग्री हो जाएगा, या फिर हमको वन डिग्री निकालना होगा, कितना डिग्री निकालना होगा, वन डिग्री, ठीक है। इसको नहीं डिग्री डायरेक्ट निकालिए, ठीक है। अगर वन डिग्री की कितना टाइम में वन डिग्री कवर करता है, ठीक है, कितना टाइम में वन डिग्री कवर कर रहा है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इसको सिक्सटी में कन्वर्ट किए थे, किसमें सिक्सटी में कन्वर्ट कर देंगे मिनट में, और वन डिग्री यानी कि वन से इधर मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो मान लो वन हो गया और फिफ्टीन से इधर डिवाइड करेंगे तो फिफ्टीन फोर से कट कर देगा, यानी कि फोर मिनट में क्या होगा, वन डिग्री, ठीक है। फोर मिनट में वन डिग्री क्या हो जाएगा, फोर मिनट में वन डिग्री मूव करेगा। फोर मिनट में कितना हो जाएगा, वन डिग्री। तो सिंपल से आप लिख लीजिए कि फोर फोर मिनट में वन डिग्री, ठीक है, फोर मिनट में वन डिग्री। तो बस ये चीज़ आप आसानी से समझ सकते हैं, इतना वही चीज़ यहाँ पे दिया गया, ठीक है, फोर मिनट में वन डिग्री यहाँ पे दिया गया है। Thus when it is twelve noon at Greenwich, तो मान लीजिए कि अगर बारह बजे दोपहर हो रहा है कहाँ पे, ग्रीनविच पे, the time at fifteen degree east of Greenwich will be fifteen into four यानी कि sixty minute, that is one hour ahead. तो मान लीजिए कि जो ग्रीनविच है, ठीक है, जो ग्रीनविच है यहाँ पे ऊपर देखिए फिगर में जो बना है, तो इसके अगर ईस्ट में अगर कोई फिफ्टीन डिग्री पे, कौन से फिफ्टीन डिग्री है, अगर मान लीजिए यहाँ पे जो लाइन है यहाँ पे, ठीक है, जो कितना डिग्री पे है, फिफ्टीन डिग्री पे, ये मान लीजिए कौन सा लाइन है, जीरो डिग्री वाला है, तो इसके जब हेड यहाँ पे जाएंगे तो फिफ्टीन डिग्री यानी कि पंद्रह डिग्री को अगर हम चार से गुना करेंगे तो सिक्सटी मिनट हो जाएगा। कितना हो जाएगा, सिक्सटी मिनट हो जाएगा। तो सिक्सटी मिनट किसके इक्वल होता है, वन आवर के इक्वल होता है। तो यहाँ पे अगर बारह बज रहा था, कितना बारह पी एम हो रहा था, तो यहाँ पे कितना टाइम हो रहा होगा, उसी टाइम में एक पी एम हो रहा है, ठीक है, एक घंटा आगे है इधर। और वही हम लोग पीछे यहाँ पे बात करें, ठीक है, ये 15 डिग्री ईस्ट हो गया, 15 डिग्री ईस्ट, और वही 15 डिग्री वेस्ट अगर दिया गया हो यहाँ पे, तो यहाँ पे कितना बज रहा होगा, तो यहाँ पे इलेवन ए एम हो रहा होगा। कितना होगा, इलेवन ए एम, यानी कि इधर एक घंटा माइनस होता है। तो यही चीज़ हम आपको समझा रहे थे तब से, तो I hope आपको अब समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे सब कुछ बताया गया है। अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, डायरेक्ट अगला टॉपिक कवर करते हैं। इसमें दिया गया है कि why do we have standard time, यानी कि हमारे पास स्टैंडर्ड टाइम क्यों है, स्टैंडर्ड टाइम क्यों है ये भी जानना जरूरी है। तो हम लोग देखते हैं, यहाँ पे दिया गया है कि the local time of places which are on different meridians are bound to differ. तो यहाँ पे जो होता है, जो भी लोकल अगर हम टाइम देखें तो अलग अलग मेरिडियन पे क्या होगा, अलग अलग होगा, ठीक है, अलग अलग मेरिडियन पे अलग अलग होगा। For example it will be difficult to prepare a time table for trains. तो इसलिए ये मुश्किल हो जाएगा अगर मान लीजिए कोई ट्रेन है, तो मान लीजिए जैसे हमारा भारत ही है, तो भारत में जो ये वाला हिस्सा है इसको हम लोग गुजरात बोलते हैं और ये है अरुणाचल, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश। तो दोनों के बीच की अगर हम टाइम देखेंगे यहाँ से यहाँ के बीच में, तो इसके बीच में कुछ ना कुछ दूरी है, तो इनके बीच में जो होता है टाइम डिफरेंस वो दो घंटे का होता है। कितने का? दो घंटे का होता है। अगर हमारे पास स्टैंडर्ड टाइम नहीं होगा तो अगर हम मान लीजिए कि दो घंटे का अंतर है, मान लीजिए यहाँ पे अगर सात बजे सुबह हो रहा है तो यहाँ पे क्या कितना होता होगा बताइएगा, दो घंटे का अंतर है, ठीक है। तो यहाँ सात बज रहा है, यानी कि हमको पता है कि जब हम ईस्ट की तरफ बढ़ते हैं तो टाइम बढ़ता है, तो यहाँ पे नाइन ए एम होता होगा। कितना होता होगा? नाइन ए एम। इसलिए जो ये वाला प्लेस है अरुणाचल, यहाँ पे भारत में सबसे पहले सूर्योदय होता है। भारत में सबसे पहले सूर्योदय कहाँ पे होता है? तो अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। तो इस चीज़ को ठीक करने के लिए क्या हुआ, हमारे बीचों बीच दोनों के जो भी जो मतलब मान लीजिए एक सिक्सटी एट डिग्री ईस्ट था, एक नाइन्टी सेवन डिग्री ईस्ट, ठीक है। तो इनके बीच में क्या किया गया, इनका जो बीच का वैल्यू था वही टाइम ले लिया गया, ठीक है। इनके बीच का जो वैल्यू है तो दोनों को ऐड किया गया, ठीक है, और टू से डिवाइड कर दिया गया, तो सेम बीचों वाला बीच वाला वैल्यू हमें ये मिल गया। और यहाँ पे क्या किया गया, यहाँ का जो वैल्यू था, जो लॉन्गिट्यूड था, उसको हम लोग ले लिए आई एस टी, यानी कि इंडियन स्टैंडर्ड टाइम बोलिए या फिर मेरिडियन बोलिए, इसको ले लिया गया, ठीक है। तो इसको ले लिया गया और यही क्या था कि मान लीजिए इससे इधर अगर बढ़ते हैं तो ये भी इक्वल होगा, इधर भी इक्वल होगा, तो इस ये जो टाइम था यही इंडिया में मान्य हुआ, ठीक है। इसको हम लोग स्टैंडर्ड टाइम बोलते हैं। तो चलिए इसको पढ़ते हैं क्या दिया गया है। तो ट्रेन के लिए मान लीजिए कि टाइम टेबल बनाना मुश्किल हो जाता, विच क्रॉस सेवरल लॉन्गिट्यूड, जो कि अलग अलग लॉन्गिट्यूड से क्रॉस करता है करता है इंडिया में। For instance there will be a difference of about one hour and forty five minutes in the local time of Dwarka, ठीक है। तो जो द्वारका का टाइम है लोकल गुजरात का, और डिब्रूगढ़ इन असम, तो असम में जो डिब्रूगढ़ है उनके बीच में लगभग एक घंटा पैंतालीस मिनट का अंतर होता है। कितना होता है? एक घंटा पैंतालीस मिनट का। It is therefore necessary to adopt the local time of some central meridian. तो इस वजह से क्या हुआ कि जो सेंट्रल यानी कि कहीं ना कहीं बीच से एक टाइम मेरिडियन एडॉप्ट करने का जरूरत आया, ठीक है, अपनाने का जरूरत आया ताकि हमें टाइम में दिक्कत ना हो। As standard time for the country, standard time के लिए, ठीक है। In India the longitude of eighty two half degree east जो है, ठीक है, ये वाला यहाँ पे देख सकते हैं, पिक्चर में दिखाया गया है, is treated as standard meridian. तो इसको ही स्टैंडर्ड मेरिडियन ट्रीट किया जाता है। The local time at this meridian is taken the standard time for the whole country. तो इसका जो लोकल टाइम है, ठीक है, जो बिरासी एंड हाफ डिग्री ईस्ट है, उसका जो लोकल टाइम है उसको मतलब पूरे देश भर में स्टैंडर्ड टाइम काउंट होता है। तो it is known as the standard Indian standard time. इसको ही हम लोग आई एस टी यानी कि इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के नाम से जानते हैं। तो क्यों हुआ आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, क्यों हुआ सारा रीजन आपको बता दिए कि इसको ही क्यों माना गया, ये जो साढ़े बिरासी डिग्री है। अब थोड़ा सा चीज़ें यहाँ पे रह गया जिसको हम लोग डिस्कस कर लेंगे यहाँ पे।
तो दिया गया कि Kabir lives in small town near Bhopal. तो मान लीजिए जो कबीर है, ठीक है, कोई कबीर है जो कि कहाँ रहता है, एक छोटा सा टाउन में रहता है जो कि भोपाल के नज़दीक है। He tells his friend Alok, वो अपने दोस्त आलोक से बोलता है that they will not be able to sleep tonight. उसने बोला कि हाँ, वो लोग आज सो नहीं पाए आज रात को, ठीक है, वो लोग आज रात को सो नहीं पाए as day and night cricket match between India and England, क्योंकि एक मैच था, कौन सा, डे एंड नाइट, ठीक है, day and night cricket match था बिटवीन इंडिया एंड इंग्लैंड, तो इंग्लैंड और इंडिया के बीच में था। Had started at two P M, उसने क्या बताया कि दो पी एम को लंदन में स्टार्ट होने वाला था। This means that the match would begin at seven thirty P M in India. तो इसका ये मतलब है कि ये कितना सात तीस पी एम में भारत में शुरू होने वाला था। And finish well into the night, तो, इस, तो ये कब खत्म होता, रात में खत्म होता। Do you know what is the time difference between India and England, तो क्या आपको पता है कि जो इंडिया और इंग्लैंड के बीच में क्या टाइम डिफरेंस है। India locate east of Greenwich, तो जो इंडिया का टाइम है वो कहाँ पे है, लोकेटेड है east of Greenwich at eighty two degree thirty minute east is five hour and thirty minute ahead of G M T. तो जो ग्रीन विच जो टाइम है, ठीक है, उससे साढ़े पाँच घंटा हमारा इंडिया आगे है, ठीक है। मान लीजिए कि जो ग्रीनविच वाला लाइन है इस तरह से समझिए, यहाँ पे ये जो जीरो डिग्री है, तो अगर हम लोग इससे हम लोग आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे जो भारत का I S T है कौन सा है, एटी टू एंड हाफ, यानी कि एटी टू डिग्री थर्टी मिनट जो है, ठीक है, ईस्ट है। तो ईस्ट है यानी कि अहेड है कितना, तो अगर हम इसको अगर जब चेंज करेंगे, क्या है, मान लीजिए कि बेरासी डिग्री और तीस मिनट है, अगर इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे फोर से, ठीक है, तो जो हमारा टाइम आएगा वो मिनट में आएगा, ठीक है, मिनट में आएगा, और मिनट में जब आएगा तो उसको आवर में चेंज करेंगे तो फाइव आवर थर्टी मिनट दिखाएगा, ठीक है, जो कि क्या है, अहेड है, यानी कि आगे है, प्लस कर लेंगे, ठीक है। तो मान लीजिए यहाँ पे अगर बारह बज रहा है तो यहाँ पे कितना टाइम हो रहा होगा, पाँच बज के तीस मिनट हो रहा होगा। तो यहाँ पे टाइम कितना बताया कि यहाँ पे दो बज रहा था, दोपहर का दो पी एम हो रहा था, तो पाँच घंटा तीस मिनट जोड़ेंगे तो क्या होगा, सात बज के तीस मिनट, ठीक है, सात बज के तीस मिनट, समझ गए। तो इस तरह से टाइम हम कैलकुलेट कर सकते हैं अगर लॉन्गिट्यूड दिया गया होगा। तो यही चीज़ यहाँ पे बताया गया है। So it will be seven thirty P M in India when it is two P M. तो सेम चीज़ यहाँ पे बताया गया जो हम अभी आपको बताया। नोन इन लंदन, अगर लंदन में दो ब-, दो बज, जो दो बजे जब दोपहर था उस टाइम हमारे यहाँ सात बज के तीस मिनट पे शाम हो गया था, ठीक है। Some country have a great longitudinal extent and so they have adopted more than one standard time. तो किस, किसी, कोई कोई कंट्री है जिसका जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंड है, यानी कि जो लॉन्गिट्यूड है वो बहुत ज़्यादा है, तो इस वजह से क्या किया गया है कि उसके पास एक से ज़्यादा स्टैंडर्ड टाइम्स है, ठीक है, स्टैंडर्ड टाइम है। जैसे कि रसिया की हम बात कर लेते हैं, there are as many as eleven standard time, तो वहाँ पे लगभग ग्यारह स्टैंडर्ड टाइम है। तो सबसे ज़्यादा कहाँ पे है, रसिया में है। The earth has been divided into twenty four time zone, ठीक है, तो जो पूरे पृथ्वी को चौबीस, ठीक है, कितना चौबीस टाइम जोन में बांटा गया है। Of वन आवर ईच, तो सब कितना है, एक एक घंटा का है। ईच जोन दस cover fifteen degree of longitude, तो इसलिए ये क्या करता है, पंद्रह डिग्री लॉन्गिट्यूड का ये कवर करता है। तो समझ में आ गया होगा जो भी चीज़ें बताई गई होंगी। तो आज के लिए इतना ही, आज का सेशन यहीं पर समाप्त हुआ और ये चैप्टर भी इसी के साथ समाप्त हुआ। तो आई होप आपको पूरा चैप्टर समझ में आ गया होगा। तो फिर मिलते हैं अगले चैप्टर में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, जय हिंद।